उत्रपर्देश के हर्दोई में कोविन-19 को लेकर पुक्ता इंतिसाम करने के साथ लोगों को जागरूख भी किया जा रहा है लोगों को बताया जा रहा है कि किस तरह से करोना संक्रमन से बचा जा सकता है साथ ही अब लोगों को करोना टिका करण के प्रती भी जागरूख किया जाएगा लोगों को करोना टिका करण करवाने के लाब बताया जाएगे ताकि करोना संक्रमन का फैलाव अधिक ना हो वहीं लोगों को करोना संक्रमन से सुरक्षित रह पाएंगे इसी कड़ी में रोटरी वा इनर वील कलब कानपूर से तीन देश से रास्टी जागरुकता यातरा का आयोजन किया जाएगा कोविड नाइटीन जागरुकता यातरा अभियान के विभिन जनपदों के माध्यम से 1500 की किलोमिटर यातरा कर आम जन्मानस को कोविड नाइटीन टिका करन के लिए जागरुक किया जाएगा आपको बता दे कि उत्रपरदेश के हर्दोई में यातरा के ओडिनेटर शीवानी मिश्रा व अनुरादा मिश्रा पत्रकारों से रूबरु हुई इस दूरान उन्होंने यह जानकारी थी पत्रकारों से रूबरू होते हुए उन्होंने कहा कि COVID-19 के टिका करन को लेकर कुछ लोगों द्वारा भरांतिया फलाई जा रही है जिसे दूर करने के लिए रोट्री वर इंजनर वील क्लब COVID-19 जागरुकता यात्रा विभिन जन्प पतों से जागरुकत यात्रा होते हुए 25 जन्वरी को हर्दोई पहुंचेंगी उन्होंने बताया कि 25 जन्वरी को ही पराते है दस से साड़े 11 बजे तक जीला स्तर पर भी एक जागरुकता रैली निकाली जाएगी इसके मादिन से शेहर वर जन्पदवासियों को जागरुक किया जाएगा बताते चले कि उतर परदेश के हर्दोई में अब लोगों को करोना टिका करंड के प्रति जागरुक किया जाएगा लोगों को जागरुक करने के लिए टिका करंड यात्रा का योजन किया जा रहा है इस मोंके पर वाइस प्रेसिडेंट रागी नितिवारी ISO पानिता पांडे भी मौदूद रही जैसर श्यवादेंजी बिता ही चुती है आप लोगों कि यह जो रैली है यह इन रोटरी क्लब के साथ है रोटरी एन भी एक ही है जैंट्स के लिए रोटरी क्लब चलता है लेडिक्स का इन भी चलता है तो यह कंबाइन प्रोजेक्ट हो को अभी अलीगर नीकखे दालिगर से के वहां थे काशिपू पुछारी पूचे कर लीगे और तरसे काशिपूर से हम लोग शौर्जाह को होने मिल्य जैका उलोग को अधूर्य करेंगे और वो थे में पच्छेजपशों को बिल्यों होते बेरान पांचेंगे एक फार्षि श्रहापूर हमारी सेप्रेट्री रागनी दिवादी और ट्रिव रागनी चाहेंगे और रागनी चाहेंगे उनको लेकर कि हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें थैन्ने वादा